हेलो दोस्तों, मेरा नाम अनिल यादव और स्वागत है आपके अपने YouTube channel Anil pharmacy knowledge में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Cetirizine hydrochloride टैबलेट के बारे में कि किस नाम से आपको यह टैबलेट मार्केट में मिल जाएगी और इसका यूजेज क्या है और इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है और साथ ही इस टैबलेट को हम किस कंडीशन पर नहीं ले सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक देखना क्योंकि यह वीडियो आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। और साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको सरल भाषा पर medicine से रिलेटेड वीडियो देखने को मिलेगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, cetirizine hydrochloride tablet antihistamine group की एक दवा है जो एलर्जिक कंडीशन को ठीक करने के काम में लाई जाती है। और दोस्तों, अगर इसके ब्रांड नेम की बात करें तो zyrtec, मेट्रीजिन, सेटजीन, alerid, okacet नाम से आपको आपके मार्केट में मिल जाएगी। और हो सकता है इस ब्रांड नेम से ना मिले तो आपको दूसरे ब्रांड नेम से मिल जाए, क्योंकि जो ब्रांड नेम रहती है वो डॉक्टर और एरिया के अकॉर्डिंग अलग अलग रहती है, सब जगह एक जैसे नहीं रहती है दोस्तों। तो दोस्तों, ब्रांड नेम बात करने के बाद अब बात कर लेते हैं इसके यूज के बारे में। Cetirizine टैबलेट हमेशा एलर्जिक कंडीशन को ट्रीट करने के काम में लाई जाती है। यदि किसी व्यक्ति के नाक बह रहा हो या नाक बंद हो गया हो और साथ में उसको छींकें आ रही हो और नाक लाल हो गई हो और नाक में सूखापन लग रहा हो तो इसको ठीक करने के लिए Cetirizine टैबलेट दे सकते हैं। यह आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगी। और साथ में आपको कहीं खुजली हो गई हो तो इसको भी ठीक करने के लिए आप इस टैबलेट को दे सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपको कहीं भी चींटी या मधुमक्खी या कीड़ा काट लिया हो और उस आपको सूजन आ गया हो और साथ ही आपको खुजली आ रही हो तो इसको भी ठीक करने के लिए आप इस टैबलेट को दे सकते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं हमें किस कंडीशन में Cetirizine टैबलेट नहीं देनी चाहिए। यदि किसी पेशेंट की किडनी बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो तो आप उस पेशेंट को Cetirizine टैबलेट नहीं दे सकते हैं और साथ ही उसको लीवर प्रॉब्लम हो। और यदि किसी व्यक्ति को सेट्रीजिन से ही एलर्जी हो और साथ ही उसको एंटीहिस्टामिन समूह के किसी भी दवा से एलर्जी है तो आप उस पेशेंट को Cetirizine टैबलेट नहीं दे सकते हैं, क्योंकि उस व्यक्ति को जब अगर आप देंगे तो आप मतलब उस पेशेंट को कुछ परेशानी हो सकती है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। तो अगर आप Cetirizine टैबलेट को लंबे समय तक यूज करते हैं तो आपको नींद आ सकती है, थकान लग सकती है, पेशाब में भी प्रॉब्लम आ सकती है। और अब बात करते हैं इसके डोज के बारे में कि हमें कितनी डोज में इस टैबलेट को लेनी चाहिए और किस कंडीशन में कितनी लेनी चाहिए। तो दोस्तों, इस टैबलेट को हम दिन में एक बार खाने के बाद 10 एम जी की सात दिन तक ले सकते हैं। तो दोस्तों, कैसी रही वीडियो? अगर अच्छी रही हो तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास शेयर करें और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।